उकमंडल बर्चर के तहप सलोनी के नजदीक दर्थनाग सडख हाथ से में स्कूटी सवार की दर्थनाग मोथ हो गई स्कूटी सवार टेंकर की चिपट में आ गया वहीं एक कमभीर घायल को उक्चार के लिए मेडिकल कॉलेज हामिरपुर भेजा गया है यहां इसकी हालत स्थिर बनी हुई है जानकारी के अनुसार होश्यार सिंग निवाजी बट्रांद था जीवन प्रकाश निवाजी हरीटा स्कूटी पर सवार होकर द्योटचित से नादोन की तरफ आ रहे थे वहीं एक टेंकर स्लोनी से बटसर की तरफ चा रहा था स्लोनी के द्योट सिर्फ जोंग पर टेंकर ने स्कूटी को टकर मार दी टेंकर की चपेट में आने से स्कूटी सवार होश्यार सिंग की मोके पर ही दर्दनाक मोध हो गई जबकि दूसरे सवार जीवन प्रकाश को गंभीर चोटे आई है जिसे उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज हमिरपूर भेजा गया है हाथ से के बाद चड़क पर लोगों का जमगड लग गया लोगों ने गायल को अस्पताल पहुँचाय बही मोके पर पहुँची पुलिस ने प्रतेक्ष दर्शियों के ब्यान कलम बद किये हैं टेंकर चाला के खिलाप मामला दर्श कर आगे की कारवाई शुरू करती है अधिरिक्त पुलिस अधिक्षक बिजे सकलानी ने बताया कि पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और आगे की कारवाई अमल में लाए जा रही है मुख्य मंत्री जैरम ठाको ने धरमशाला में आयोजित राजेस तरिया अंगीकार अभ्यान के समापन समरों की अध्यक्ष्टा की इस अफसर पर मुख्य मंत्री ने कहा कि इस अभ्यान का लक्षिय परधान मंत्री आवास योजना के लाभार्थियों को केंदर सरकार की अन्ने योजनाओं जैसे उजवला और आयुशमान भारत के अंतरगर्द लाना है जैरम ठाको ने इस अभ्यान का मुख्य उदेशिय परधान मंत्री आवास योजना के लाभार्थियों को उजवला योजना के तहत गैस कनेक्शन और आयुशमान भारत के तहत स्वास्ते बीमा उपलग्द करवाना है उन्होंने कहा कि परधेश में अब तक परधान मंत्री आवास योजना मुबाइल एपलिकेशन के अंतरगर्द 5829 लोग कबर किये गए हैं जैराम ठाकों ने कहा कि ये अभ्यान केंदर सरकार द्वारा इस वर्ष 29 अगस्त से शुरू किया गया और इसे परधेश में अधिकारी ग्रूप से 2 अक्तूबर को मंडी जला से प्रारम किया गया था जिसका स्मापन हुआ है उन्होंने कहा कि इस अभ्यान का मुख्य उदेशिय प्लास्टिक से परेवन को होने बाले दुश्प्रभाबों तता परेवन सरंचन के बारे लोगों को जागरू करना है उन्होंने कहा कि इसमा की 27 तारीक तक परदेश देश्पर में ऐसा पहला राज्य बन जाएगा जहां हर घर में LPG गैस कोनेक्शन उपलब्थ होगा स्वास्ते अबम परिवार बिभाग में फिमेल हेल्थ बर्कर बैच्वाइस बोस्टिक नहीं भारे जा रही है जबकि परदेश में तीन इंसिचूट है जहां ट्रेनिंग करवाई जाती है लेकिन सरकार 22 वर्षों से कोई भी परत्म नहीं भर रही है जिससे हिमकेर की कई महिलाएं नोकरी का इंतजार करते करते अधिक आयू की हो गई हैं और कई अभी भी इंतजार कर रही हैं जब इन महिलाओं का एक दल मुख्यमंत्री से मिला तो स्वास्ति मंत्री ने भी दोधार बाली बात कह दी इन महिलाओं को कहना है कि मेल बर्कर को सीधे भरती किया गया है जब कि फी मेल बर्कर को किसी नहीं पूछा और सरकार को जब बोट मांगने होते हैं तो सरकार कई वायदे करती है और जब सरकार बन जाती है तो आम जंता से मिलने से भी कत्राती है यही नहीं महिलाओं ने कहा कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का सिर्फ नारा ही है सरकार हमारे साथ अन्याय कर रही है और अब ये महिलाएं अपने बच्चों को पढ़ाने के बज़ाए काम करवाना चाहती है सियम जेरम ठाकों ने कहा कि ग्लोबल इंवेस्टर मीट पर हुए खर्च से अधिक पैसा पूर्फ कॉंग्रेस सरकार ने उना के पंडोगा में उद्द्यों के क्षेत्र बिक्सित करने के लिए मिट्टी हटाने के नाम पर ही खर्च कर डाला था उन्होंने कहा कि यदि कॉंग्रेस परदेश में निवेश की बिरोधी नहीं है तो फिर पै किसके पक्ष में है आगे बढ़ने के लिए कदम बढ़ाना ही पड़ता है अगर कदम नहीं बढ़ाएंगे तो मन्जिल दूर ही खड़ी रहेगी बुखे मंत्री जहरम ठाकों नहीं इस दुरान बिपक्ष पर जम कर हमला बोला और कहा कि ग्लोबल इंवेस्टर मीट के मुद्धे पर बिपक्ष का शोर्षरावा केबल राजनीतिक लाब लेने तक सिमित है उन्होंने कहा कि बिपक्ष राजनीति जरूर करें मगर जब परदेश के विकास की बात हो तो राजनीति को थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया जाए उन्होंने कहा कि सरकार ग्लोबल इंवेस्टर मीट का खर्ष देने को तयार है क्योंकि हमने चुपाया कुछ भी नहीं नूर्पूर के विद्याइक राकेश पठानिया ने कहा कि इंवेस्टर मीट के नाम पर पूर्व सरकार के मन्ति 80 लाग रुपए खर्ष कर आए जबकि इंवेस्टर एक भी नहीं ले पाए विधान सबा में पठानिया दोरा उठाएगे सरकार के इंवेस्टर मीट के मुद्दे को लेकर नेता विबक्ष चर्चा में भी शामिल ना होकर भाग रहे हैं